Hello बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका 2023-24 कक्षा 7 विषय संस्कृत के पाठ 12 द्विदशा पाठा, इसका नाम आपका यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये इस प्रकार से पुस्तक आपको देखने वाली है। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस पुस्तक का हमने संपूर्ण हल यहाँ पर डाल रखा है, तो आप किस प्रकार से देखेंगे वीडियो के लास्ट तक आपको बता दिया जाएगा। तो यहाँ पर ये है आपका द्विदशा पाठा, यहाँ पर ये होने वाला है पहेलिका, तो ये पहेली इसका नाम है पाठ का। तो इसके हम पहले क्वेश्चन का आंसर देखते हैं यहाँ पर। तो देखिए क्या लिखा है क्वेश्चन आपका। तो यहाँ पर लिखा है निर्देशः बहुविकल्पीय प्रश्न। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है आपका साक्षारम एतस्मिन् पदे संधि अस्ति। तो साक्षार में, साक्षरम में कौन सी संधि है? तो यहाँ पर गुण संधि, वृद्धि संधि या फिर दीर्घ संधि या फिर अयादि संधि। तो इसका सही हो जाएगा आपका आंसर यहाँ पर दीर्घ संधि यानी सा। तो यहाँ पर इस प्रकार से आपको लिखकर कंप्लीट कर लेना है। अगला है आपका दूसरा, यहाँ पर शूलपाणि एतस्मिन् पदे समास अस्ति। शूलपाणि मतलब शूल को धारण करने वाले, शूल मतलब त्रिशूल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी बहुव्रीहि। इस प्रकार से आपको याद कर लेना है लिखकर। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं तीसरा। तो ये दिया गया है तीसरा क्वेश्चन, क्या लिखा है देखिए। पहले लिखना है एक पदेन उत्तरम लिखत, यानी एक पद में उत्तर लिखना है एक शब्द में। तो यहाँ पर लिखा है तीसरा क्वेश्चन, बिना मुखेनापि स्पष्टम का वदति, यानी बिना मुख के भी कौन स्पष्ट बोल सकता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पत्रम। क्या हो जाएगा? पत्रम यानी पत्र। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका चौथा। तो देखिए क्या लिखा है चौथे में। तो यहाँ पर लिखा है काव्यम वयम संसारम पश्यामः, यानी हम संसार किससे देखते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा नेत्रभयम, नेत्राभयम। इसके बाद क्वेश्चन पांचवा है वृक्षस्य अग्रभागे का तिष्ठति। तो इसका हो जाएगा नारिकेलम यानी नारियल। इसके बाद अगला है आपका छठवां, मूकः कथम जीवितः। तो यहाँ पर हो जाएगा मौनेन। ठीक है, यहाँ पर मूकः कथम जीवितः तो मौनेन। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, यानी मूक को क्या कहते हैं? तो मौन होता है मूक। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, इसके बाद यहाँ पर लिखा है एक वाक्य में उत्तर लिखना है आपको। तो सातवां क्वेश्चन है स्व जीव जीवः स्वजाति जीवः कस्य भोजनानि। तो स्वजाति जीवः मत्स्य भोजनानि, यानी कौन स्वयं जाति के भोज का यहाँ पर स्वयं के जाति के यहाँ पर खा लेता है, यानी कौन स्वयं की जाति को खाता है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा मत्स्य यानी मछली, यानी मछलियाँ खुद की जाति की मछलियों को खा जाती है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 8 है आपका ये।
तो देखिए क्या लिखा है, तो यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर विभिन्नानि मधुराणि फलानि कुतः प्राप्ते, यानी विभिन्न, तो यहाँ पर लिखेंगे विभिन्नानि मधुराणि फलानि वृक्षा प्राप्ते, यानी हमें विभिन्न मधुर फल कहाँ से मिलते हैं, तो यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा वृक्षों से। तो यहाँ पर कुतः की जगह पर केवल वृक्षा याद करना है और पूरा आपका कंप्लीट हो जाना है। क्वेश्चन नौवां है, घट जलाशय मेघ रिक्तियम जलम कस्मिन् वर्तते। तो इसका हो जाएगा घट जलाशय मेघतिरिक्तम जलम नारिकेलम वर्तते। इसके बाद अगला क्वेश्चन, तो इसमें क्या करना है, केवल आपको यहाँ पर कस्मिन की जगह पर यहाँ पर यहाँ पर नारिकेलम लिखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका दसवां। तो दसवां क्वेश्चन क्या दिया है देखिए, तो यहाँ पर दिया है कस्य आदि अंते च ना गच्छति, यानी किसका आदि और अंत नहीं है, तो यहाँ पर हो जाएगा नेत्रस्य आदि अंते च ना गच्छति, यानी आँखों से हम कहीं तक भी देख सकते हैं, इसकी कोई लिमिट नहीं होती है। इसके बाद क्वेश्चन हमारा ग्यारहवां है, तो देखिए क्या लिखा है ग्यारहवां क्वेश्चन, जलाशये के के जीवाः निवसन्ति संस्कृत सूची निर्माणम कुरुतः, यानी पानी में कौन कौन से जीव रहते हैं उनके नाम लिखना है। जैसे कि आपका लिख रहा है यहाँ पर मकराह यानी मगर, तो इसका हो जाएगा आपका मंडुकः बकः सर्पः मत्स्य इति, यानी कौन कौन, मेढक, बगला, सांप और मछलियाँ आदि। इसके अलावा भी बहुत से जीव रहते हैं, तो आप उनके भी नाम लिख सकते हैं। इसके बाद हमारा क्वेश्चन ये बारह है, तो देखिए क्या लिखा है बारह क्वेश्चन। तो यहाँ पर लिखा हुआ है गृहे परिवारे विद्यालये च चर्चा कृत्वा पहेलिका द्वम हिंदी भाषायां लिखत। तो आपको यहाँ पर दो पहेलियों के यहाँ पर लिखना है, दो पहेलियों को, लेकिन यहाँ पर हमने चार लिखा है तो आप चारों लिखिएगा हिंदी में। जैसे कि आप ये पहेलियाँ हैं, जैसे तीन अक्षर का मेरा नाम, उल्टा सीधा एक समान, तो ये पहेली है आपका। इसके बाद दूसरा है कटोरे पे कटोरा, बेटा बाप से भी गोरा, बेटा बाप से गोरा। इसके बाद तीसरा है वह क्या है जिसकी गर्दन है पर सिर नहीं। इसके बाद चौथा है आपका यहाँ पर बूझो भैया एक पहेली, जब काटो तो नई नवेली। तो ये आपकी पहेलियाँ हैं। तो यहाँ पर ये हमारा क्वेश्चन नंबर बारह का हल होता है। यदि आपने अभी तक हमारे पिछले पार्टों का यहाँ पर हल नहीं देखा है, एक से लेकर ग्यारह तक के, इस पुस्तक का हमने पूरे टोटल यहाँ पर इक्कीस पार्टों तक का हल करा रखा है। यदि आपने अभी तक नहीं देखा है तो यहाँ पर आपको यहाँ पर एक वीडियो दिख रहा होगा प्लेलिस्ट, तो यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे तो आपको पार्ट एक से खुल जाएंगे पूरे पार्ट, तो आप इन पर क्लिक करके एक एक से वीडियो देख सकते हैं। और यहाँ पर अर्धवार्षिक पेपर भी यहाँ पर डाले जाएंगे सोल्यूशन सहित। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।